हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। Welcome to electronic study. आप सभी को नमस्कार, सुप्रभात। यहाँ पर 5000 सहायक अध्यापकों की भर्ती और 5300 यानी कि तिरपन सौ आंगनवाड़ी पदों पर जो है भर्ती प्रक्रिया जल्द होने की पूरी संभावना संभावना नहीं मतलब जल्द होगी, क्योंकि न्यूज़ आर्टिकल में पूरी तरीके से आधिकारिक पुष्टि कर दी गई है। बाकी अगर बात की जाए तो एक हज़ार दो सौ सतहत्तर पदों पर जो दरोगा की नियुक्ति है वो भी यूपी में होगी। चलते हैं न्यूज़पेपर की तरफ, जान लेते हैं इन सभी न्यूज़ के बारे में। यहाँ पर सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे कि तीन दिन में शुरू होगी आंगनवाड़ी भर्ती की भर्ती के रिक्त जो है तिरपन सौ पदों की भर्ती प्रक्रिया यहाँ पर, और 45 दिन में पूरा होना है या पूरा करना है इस भर्ती प्रक्रिया को आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अगले तीन दिनों में विज्ञापन जारी होगी। विज्ञापन जारी होने के इक्कीस दिनों तक ऑनलाइन आवेदन के लिए अभ्यर्थियों को समय दिया जाएगा। पूरी भर्ती प्रक्रिया विज्ञापन जारी होने के 45 दिनों में यानी 45 दिनों में पूरी करने के जो है वो आदेश दिए गए हैं। बाकी आप यहाँ पर डिटेल देख पा रहे होंगे। एक बार आप ज़रूर चेक करिएगा गूगल पे जा कर के क्या कुछ इसकी चीज़ें हैं। अगर आपको नहीं मिलती हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जो भी डिटेल्स होंगी उनको लेकर के बात कर लेंगे। वहीं अगर बात की जाए पाँच हज़ार सहायक अध्यापकों या सहायक शिक्षकों की भर्ती जल्द, तो इसमें क्या है जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में खाली रह गए सामान्य के चार हज़ार पद, और एसटी को लेकर के बात की जाए तो ग्यारह सौ तैंतीस पद जो है वो एसटी एससी अभ्यर्थियों से भरे जाएंगे। किसके? एसटी के। यहाँ पर पाँच हज़ार भर्तियों से ज़्यादा रिक्त पदों पर जो भर्तियाँ हैं वो जल्द होंगी। इन रिक्त पदों पर भर्ती के लिए प्रक्रिया एक महीने में पूरी कर ली जाएगी, ये बात भी यहाँ पर बताई गई है। तो ये आपका कोई नई भर्ती नहीं है, इस समय जो पुरानी थी आपकी उनहत्तर हज़ार शिक्षक सहायक अध्यापकों की भर्ती, उसी में जो है पदों को इधर उधर करने की बात की गई है। बाकी बारह सौ सतहत्तर पदों पर दरोगा की नियुक्ति का भी न्यूज़ आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर राइट साइड में। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आवेदन शुल्क चार सौ रुपये है जो दरोगा भर्ती की नियुक्ति को लेकर के जब हम बात करते हैं या भर्ती प्रक्रिया को लेकर के कोई और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। Thanks for watching.